जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि हर संकट की घड़ी में करें ये उपाय। और आपने थंबनेल पर भी पढ़ा होगा, हमने थंबनेल पर लिखा है कि हर संकट की घड़ी में करें ये उपाय। तो प्रिय दर्शकों, यह उपाय बहुत ही कारगर है जो मैं आप आज को बताने वाला हूँ। देखिए, हर संकट की घड़ी का मतलब है हर परेशानी में आपको ये उपाय जरूर फायदे देंगे। देखिए, आपको मालूम नहीं है कि आपको कौन सा उपाय करना है, या आपको राहु ग्रह का पता नहीं है, शुक्र ग्रह के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, आपको ये मालूम नहीं है कि किस ज्योतिष के पास जाकर हम कोई उपाय पूछे। तो आज मैं आपको जो उपाय बताने वाला हूँ, ये आपको हर संकट में, बल्कि हर लोगों को ये उपाय जरूर करना चाहिए। ये उपाय हर किसी के लिए है, सबके लिए उपाय। अगर कोई भी परेशानी में है, उसके ऊपर बहुत बड़ा संकट आ गया है, तो जो उपाय आज मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ, इन उपाय को आप कर लीजिए। देखिए, उपाय को अगर आप विश्वास के साथ करेंगे, श्रद्धा के साथ करेंगे तो लाभ जरूर मिलेगा। और ये उपाय ऐसे हैं कि आप अपनी दिनचर्या की उसमें रोजाना ये उपाय आप कर सकते हैं। बहुत सरल उपाय हैं और छोटे-छोटे उपाय हैं और लाभ जरूर मिलता है। काफ़ी लोगों ने किया भी है और उनको फा-, फायदा भी मिला है। तो सबसे पहले जिस उपाय के बारे में बात करेंगे, ये आपको सुबह करना है और घर में जो सबसे बड़ा है, घर की महिलाएं मतलब या घर में जो भी सबसे बड़ा है उसको ये उपाय करना है। देखिए, धीरे-धीरे कैसे जो संकट है आपके ऊपर से दूर होता है। उपाय क्या है? उपाय ये है कि आपको सबसे पहले सुबह उठकर एक लोटा जल लेना है। घर में जो सदस्य पानी पीते हैं उसी मटके से ये लोटा लेना है। पूरे घर में उठते ही सबसे पहले ओम शांति ओम शांति करते हुए पूरे घर में इस लोटे को छिड़के, फिर घर के गेट पर इस लोटे को जो जल है इसको छिड़क दे। देखिए, ये उपाय पहले के ज़माने में पहले के लोग भी इस उपाय को करते थे, सबसे पहले उठकर करते थे और उनको लाभ भी मिलता था। ये उपाय आप जरूर कीजिए। दूसरा उपाय है गणेश, जो विघ्नहर्ता ऋणहर्ता, हर संकट में जो है समस्याओं को दूर करने वाले जो गणेश जी है, वो आपको जरूर यह उपाय करने से आपको जरूर लाभ मिलेगा। उपाय क्या है? आप ओम गण गणपते का जाप शुरू कर दीजिए, आपके सारे संकट दूर हो जाएंगे। गणेश जी की कोई साधना भी आप कर लीजिए, मतलब सुबह उठते ही एक माला जो आप ओम गणेशाय नमः का भी जाप कर लीजिए, आपके सारे संकट बिल्कुल दूर हो जाएंगे। दूसरा उपाय है, आपको रोजाना सूर्य को जल देना है और सूर्य उदय होने से पहले आपको उठना है। पीपल में भी जल देना है आपको और पक्षियों को हरी मूंग की दाल आपको जरूर खिलानी है। गाय की आपको सेवा करनी है। ये छोटे-छोटे उपाय हैं और आप रोजाना इन उपाय को कर भी सकते हैं। रोजाना आप मंदिर में जाना शुरू कर दीजिए। मंदिर में जाना अगर आप शुरू करते हैं रोजाना, तो समझ लो कि आपकी सारी समस्याएं बहुत जल्दी दूर हो जाती है। तो प्रिय दर्शकों, ये छोटे-छोटे जो उपाय हैं आज मैंने आपको वीडियो में बताए, विश्वास के साथ कर लीजिए। अगली वीडियो में कुछ विशेष लेकर आने वाला हूं आपके लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय भैरव बाबा।